एक बार फिर से मेरे niyojit teacher news 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। ये देखते हैं शिक्षकों के लिए एक बड़ी अपडेट। आपको बता दें कि अब फर्स्ट जनवरी नौ वर्ष शिक्षक खुशी खुशी मनाएंगे, क्योंकि एक तारीख को रहेगा छुट्टी और 1 जनवरी 2024 से अवकाश तालिका और समय सारणी दोनों बदल जाएगा। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। उससे पहले मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए देखते हैं एक बड़ी अपडेट। अभी अभी मिली जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी से बात हुआ है मिस्टर राय से, उनके द्वारा यह खबर प्रकाशित किया गया है कि 1 जनवरी 2024 से बिहार के सभी शिक्षकों के लिए बड़ी अपडेट, यानी समय सारणी बदल जाएगा और अवकाश तालिका भी बदल जाएगा। समय सारणी में परिवर्तन हो सकेगा। 10 से 4 बजे तक विद्यालय चलेंगे और उसके बाद आपको बता दें कि अवकाश तालिका जो है पूर्व के भांति ही रहने की पूर्ण संभावना है। इसका पत्र हो रहा है तैयार, किसी भी समय इसका पत्र हो सकता है जारी, क्योंकि एक तारीख को नव वर्ष है और नए वर्ष की शुभकामनाएं के साथ सभी शिक्षक खुशी खुशी अपना नव वर्ष अपने घर पर रह के मनाएंगे। ऐसे असमंजस की स्थिति पैदा हो चुकी है। शिक्षक लगातार व्हाट्सएप ग्रुप में, Facebook पर सभी जगह कमेंट कर रहे हैं कि नौ वर्ष 1 जनवरी को छुट्टी रहेगा या नहीं रहेगा। तो 95% यह क्लियर हो चुका है कि 1 जनवरी को सभी विद्यालयों में छुट्टी रहेगा और शिक्षकों को स्कूल नहीं जाना पड़ेगा। तो आप पिकनिक भी मना सकते हैं। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने आने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक और करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह के शिक्षा विभाग से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।